हेलो दोस्तों, KR Exam चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, jac board की तरफ से आज की डेट में एक बहुत बड़ी खबर निकल के आया है। जी हाँ दोस्तों, झारखंड के विद्यार्थियों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है। मैट्रिक और इंटर के कॉपियों का जो जांच है दोस्तों वो शुरू हो चुका है तथा सरकार ने अनुमति भी दे दिया है, ठीक है। और अगले महीने के अंत तक आप लोगों का रिजल्ट जो है वो जारी कर दिया जाएगा। आप लोगों का जो इंतजार की घड़ी थी वो आप लोगों का खत्म हो चुका है। आप लोगों का मूल्यांकन कार्य जो है वो शुरू हो चुका है, ठीक है दोस्तों। तो चलिए देखते हैं पूरा जानकारी को। और इससे पहले यदि अभी तक आप हमारे चैनल से नहीं जुड़े हो तो नीचे में जो रेड कलर का आपको बटन दिख रहा है उसको दबा के चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब कर दीजिए। साइड में बेल आइकन की घंटी है उसको भी दबा दीजिए, ताकि आप लोगों का रिजल्ट की जानकारी आपको पल पल की अपडेट जो है हमारे चैनल आपको देते रहती है, ये आप सभी को मालूम है, ठीक है दोस्तों। और आपको मैंने जैसे कहा था कि आपको सबसे पहले आपको हमारे चैनल द्वारा इन्फॉर्मेशन मिलेगा और सही और सटीक इन्फॉर्मेशन मिलेगा, इसलिए दोस्तों मैं आपको आज जानकारी दे रहा हूं कि आप लोगों का जो मूल्यांकन कार्य है वो शुरू हो चुका है, ठीक है। तो चलिए देखते हैं आगे। और इससे पहले चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को दबा के चैनल से जुड़ जाइए। तो चलिए देखते हैं आगे। तो देखिए दोस्तों, मैं इस समय आज के प्रभात खबर के न्यूज़पेपर को ऑन कर रखा हूं। तो चलिए देखते हैं इसमें क्या बता रहा है। यदि आपके घर में न्यूज़पेपर आता है तो आप लोग खुद से देख सकते हो, ये रांची का पेपर में दिया हुआ, ठीक है। और यदि नहीं आता तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको न्यूज़पेपर का लिंक मिल जाएगा, आप लोग खुद से जाकर देख सकते हो। तो चलिए देखते हैं इसमें क्या बता रहा है। तो देखिए दोस्तों, सबसे पहले यहाँ बता रहा है कि मेट्रिक-इंटर की कॉपियों की जांच होगी शुरू, सरकार ने दी अनुमति, ठीक है। आप लोग पूरा वीडियो को जरूर देखिएगा, तभी आपको पता चलेगा कि आप लोगों का जो रिजल्ट है वो कब तक जारी होगा। देखिए यहाँ सबसे लास्ट में बताया गया है कि आप लोगों का रिजल्ट जो है वो कब तक जारी होगा। तो चलिए देखते हैं इसमें आगे क्या बता रहा है। और इससे पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके चैनल से जुड़ जाइए। चलिए देखते हैं आगे। देखिए यहाँ क्या बताया गया दोस्तों, सबसे पहले रांची की तरफ से खबर है। आगे बता रहा कि राज्य में मैट्रिक और इंटर के परीक्षार्थियों की कॉपी की जांच इसी महीने शुरू हो सकती है, ठीक है। उसके बाद आगे बोल रहा है कि झारखंड एकेडमिक काउंसिल मतलब जैक ने इसके लिए शिक्षा विभाग से अनुमति मांगी थी, जिसके लिए मैंने आपको जो है जानकारी दिया था, ठीक है, कि शिक्षा विभाग से अनुमति मांगा गया था। उसके बाद बता रहा है यहाँ कि विभाग ने इसके प्रस्ताव आपदा प्रबंधन विभाग को भेजा था। उसके बाद बता रहा है कि अब सरकार की तरफ से कॉपियों की जांच की अनुमति दे दी गई है, ठीक है दोस्तों। अब सरकार ने इसका जांच के लिए अनुमति दे दिया गया है कि आप लोग कॉपी अब जांच कीजिए, ठीक है। अब देखिए आगे बता रहा है, यहाँ आगे बोल रहा है दोस्तों इस, इस आशय से यहाँ बता रहा कि इस आशय का पत्र जो है गुरुवार को जैक को प्राप्त हुआ, मतलब कल था दोस्तों गुरुवार, और कल जो है जैक को प्राप्त हो चुका है इसका पत्र, ठीक है। मतलब कल अब प्राप्त हुआ है, अब ए आज या फिर कल या फिर परसों दो तीन दिन के अंदर में आप लोगों का मूल्यांकन कार्य शुरू कर देगा। मतलब यहाँ से पत्र तो सरकार ने भेज दिया है, मतलब उन्होंने हस्ताक्षर कर दिया कि आप लोग जो है कॉपी जाँच करना शुरू कर दीजिए, ठीक है। अब जैक ने स्टार्ट कर देगा। इसके बारे में जैसे इंफॉर्मेशन आता है तो सबसे पहले आपको हमारे चैनल द्वारा जानकारी मिल जाएगा, इसलिए आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा के चैनल से जुड़े रहिएगा। देखिए आगे बोल रहा है यहाँ कि राज्य में 6.21 लाख परीक्षार्थी मैट्रिक और इंटर के परीक्षा में शामिल हुए थे, ठीक है। उसके बाद बता रहा है कि दोनों कक्षाओं की बोर्ड परीक्षाएं फरवरी में समाप्त हुआ था, ठीक है। उसके बाद आगे बोल रहा है कि जैक ने 20 मार्च को कॉपियों के मूल्यांकन शुरू किया था, ठीक है। 20 मार्च को ही कॉपियों का मूल्यांकन एक बार शुरू किया था, जिसके बारे में भी मैंने आपको बताया था, ठीक है। लेकिन लेकिन कोरोना संकट के कारण शिक्षकों ने पहले दिन ही कॉपी जांच का विरोध कर दिया था, ठीक है। उसके बाद आगे बता रहा है कि इसके बाद जैक ने कॉपी जांच को स्थगित कर दिया था। इसके बाद में jac board की तरफ से कॉपी जांच जो है वो स्थगित कर दिया गया था। उसके बाद बोल रहा कि इस दौरान जैक, जैक को तीन बार कॉपियों की जांच की तिथि स्थगित करनी पड़ी, ठीक है दोस्तों। तीन बार टोटल जो है स्थगित करना पड़ा, जिसके बारे में मैंने आपको पल पल की जानकारी देते रहा है, ठीक है। उसके बाद आगे बोल रहा है कि कॉपियों की जांच को लेकर राज्य में लगभग 67 मूल्यांकन केंद्र बनाए गए हैं और राज्य के कुछ मूल्यांकन केंद्रों में क्वारंटाइन सेंटर भी बनाया गया, ठीक है। उसके बाद बोल रहा है यहाँ कि जैक द्वारा ऐसे केंद्रों में बदलाव किया जाएगा, जहां जहां क्वारंटाइन सेंटर अभी बना दिया गया है वो सब जगहों में जो है वो सब जगहों को बदलाव कर दिया जाएगा। उसके बाद आगे बोल रहा है कि मूल्यांकन के दौरान कोरोना महामारी के बचाव के लिए तय मापदंड के अनुपालन सुनिश्चित किया जाएगा, ठीक है। उसके बाद जो है जो कुछ भी बचाव के लिए बोला गया है वो सब भी सुनिश्चित किया जाएगा। उसके बाद बोल रहा है कि शिक्षक अपने जिला में ही कॉपियों की जांच करेंगे, जो जो जिला में शिक्षक हैं और वही जिला में अपने अपने कॉपियों को जांच करेंगे, ठीक है। अब देखिए बता रहा कि आप लोगों का रिजल्ट जो है वो कब तक जारी होगा। देखिए आगे बता रहा कि जून के अंत तक आएगा रिजल्ट। मैट्रिक और इंटर के रिजल्ट जून के अंत तक जारी होने की संभावना है और पहले मैट्रिक और इंटर के साइंस और कॉमर्स का रिजल्ट जारी किया जाएगा और इसके बाद इंटर आर्ट्स का रिजल्ट जारी होगा, ठीक है दोस्तों। तो ये था पूरा जानकारी जो कि मैंने आपको बता दिया। यदि आपको वीडियो अच्छा लगा दोस्तों तो वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों को भी शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, ताकि जैसे ही आप लोगों का कार्य यहाँ से स्टार्ट होता है तो सबसे पहले आपको इन्फॉर्मेशन मिल सके, ठीक है। तो फिर मिलते हैं दोस्तों नए न्यूज़ के साथ, तब तक के लिए बाय।